नमस्कार सभी को, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का DSP Coaching centre में। देखिए आज की वीडियो में हम दिल्ली सामान्य ज्ञान से दिल्ली के धार्मिक स्थल से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे, क्योंकि देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से आपके एग्जाम में तीन चार नंबर का जरूर पूछा जाएगा, यानी तीन चार क्वेश्चंस आपको जरूर देखने के लिए मिलेंगे। और इससे पहले वीडियो में हम Delhi history, Delhi geography, Delhi culture से रिलेटेड वीडियो बना चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से वो सारी वीडियो देख लें और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करें और सभी क्वेश्चंस आप लर्न कर लें, क्योंकि आपके एग्जाम में इनसे बाहर नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि आपके DSEU exam में पूरा Delhi general awareness पूछा जाएगा, जो कि हम आपको पूरा कंप्लीट करवाएंगे। और सभी दिल्ली से रिलेटेड क्वेश्चन से मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, आप वहां से जाके देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, दिल्ली का अक्षरधाम मंदिर किस वर्ष लोगों के लिए खोला गया था? दिल्ली का अक्षरधाम मंदिर किस वर्ष लोगों के लिए खोला गया था? तो देखिएगा वर्ष 2005 में। कब? वर्ष 2005 में खोला गया था, याद रखिएगा सभी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखिएगा निम्नलिखित में से किस मंदिर के निर्माण में लोहे व स्टील का उपयोग नहीं हुआ है? निम्नलिखित में से किस मंदिर के निर्माण में लोहे व स्टील का उपयोग नहीं हुआ है? तो देखिएगा अक्षरधाम मंदिर के निर्माण में लोहे व स्टील का उपयोग नहीं किया गया है, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, अक्षरधाम मंदिर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिएगा किस मंदिर की दीवारों पर हनुमान चालीसा लिखी हुई है? किस मंदिर की दीवारों पर हनुमान चालीसा लिखी हुई है? तो देखिएगा कालकाजी मंदिर की दीवारों पर। किस मंदिर पर? कालकाजी मंदिर की दीवारों पर, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कालकाजी मंदिर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, नवरात्रि के अवसर पर छतरपुर मंदिर में कब मेला लगता है? नवरात्रि के अवसर पर छतरपुर मंदिर में मेला कब लगता है? तो देखिएगा चैत की नवरात्रि और आषाढ़ की नवरात्रि, यानी साल में दो बार नवरात्रि आती है, चैत्र की नवरात्रि और आषाढ़ की नवरात्रि। तो यानी कि चैत की नवरात्रि में मेला लगता है और आषाढ़ की, यानी जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, यानी दोनों, चैत और आषाढ़ की नवरात्रि में छतरपुर मंदिर में मेला लगता है, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिएगा श्री राधा पार्थसारथी मंदिर दिल्ली में किस पहाड़ी पर अवस्थित है? तो देखिएगा हरि कृष्ण पहाड़ी पर स्थित है, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हरि कृष्ण पहाड़ी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिएगा लक्ष्मी नारायण मंदिर प्रसिद्ध उद्योगपति बलदेव दास बिरला ने किस वर्ष में बनवाया था? यानी लक्ष्मी नारायण मंदिर प्रसिद्ध उद्योगपति बलदेव दास बिरला ने किस वर्ष में बनवाया था? तो देखिएगा 1938 में, यानी वर्ष 1938 में, याद रखिएगा आप सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, खड़क सिंह मार्ग पर हनुमान मंदिर का निर्माण किसने कराया था? खड़क सिंह मार्ग पर हनुमान मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देखिए ऑप्शन नंबर ए राजा जयसिंह ने, याद रखिएगा सभी, राजा जयसिंह ने, ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ, पुराने किले के पास स्थित भैरव मंदिर है। पुराने किले के पास स्थित भैरव मंदिर है। देखिएगा ऑप्शन नंबर बी महाभारत कालीन, महाभारत कालीन, याद रखिएगा आप सभी, यानी महाभारत कालीन समय का पुराने किले के पास स्थित भैरव मंदिर है जो महाभारत, महाभारत के समय का है, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, किस मंदिर की विशिष्टता उसकी स्वर्णधार कलश है? किस मंदिर की विशिष्टता उसकी स्वर्ण धार कलश है? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर सी योग माया मंदिर, ऑप्शन नंबर सी योग माया मंदिर, याद रखिएगा सभी, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, योग माया मंदिर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ, शनिधाम मंदिर दिल्ली में कहाँ स्थित है? शनिधाम मंदिर दिल्ली में कहाँ स्थित है? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर सी महर्षि दयानंद मार्ग पर। कहाँ? महर्षि दयानंद मार्ग पर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, देखिएगा उत्तरा स्वामी मलाई मंदिर में किस समुदाय के लोग दर्शन को आते हैं? उत्तरा स्वामी मलाई मंदिर में किस समुदाय के लोग दर्शन को आते हैं? तो देखिएगा तमिल कन्नड़, तेलुगु तमिल, मलयालम कन्नड़, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी तमिल कन्नड़ भी आते हैं, तेलुगु तमिल, मलयालम कन्नड़ भी आते हैं, यानी ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका डी उपरोक्त सभी, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, देखिएगा कालीबाड़ी मंदिर समिति की शुरुआत किसने की थी? कालीबाड़ी मंदिर समिति की शुरुआत किसने की थी? तो देखिएगा option number A Subhash Chandra Bose ने। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने, याद रखिएगा आप सभी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दिल्ली में बुद्ध मंदिर कहाँ अव्यवस्थित है? दिल्ली में बुद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिएगा महरौली, याद रखिएगा सभी, ऑप्शन नंबर ए महरौली। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देखिएगा, जैन प्रवर्तक चंद प्रभु का मंदिर कहाँ अव्यवस्थित है? जैन प्रवर्तक चंद प्रभु का मंदिर कहाँ अव्यवस्थित है? तो देखिएगा चांदनी चौक पर। कहाँ? चांदनी चौक पर, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस मंदिर में भारत का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय है? किस मंदिर में भारत का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय है? तो देखिएगा दिगंबर जैन मंदिर में। कहाँ पर? दिगंबर जैन मंदिर में, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखिएगा, दिल्ली के कालकाजी में स्थित लोटस टेम्पल का संबंध किस संप्रदाय से है? दिल्ली के कालकाजी में स्थित लोटस टेम्पल का संबंध किस संप्रदाय से है? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर बी बहाई। किस संप्रदाय से है? बहाई, याद रखिएगा सभी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बहाई, याद रखना। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, दिल्ली का लोटस टेम्पल किस वर्ष लोगों के लिए खोला गया? दिल्ली का लोटस टेम्पल किस वर्ष लोगों के लिए खोला गया? तो देखिएगा वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, यानी कि नाइनटीन एट्टी सिक्स में, वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वर्ष उन्नीस सौ छियासी, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, कुलवल उल इस्लाम, कुलवल उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? कुलवल उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो देखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। देखिएगा अष्टकोणीय मस्जिद का निर्माण, अष्टकोणीय मस्जिद का निर्माण किस काल में हुआ था? अष्टकोणीय मस्जिद का निर्माण किस काल में हुआ था? तो देखिएगा लो सिकंदर लोदी के काल में। किस काल में हुआ था? सिकंदर लोदी के काल में, याद रखिएगा सभी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर हो जाएगा option number A Sikandar Lodi. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस शासक ने अपने पीर की याद में सोनहरी मस्जिद का निर्माण करवाया था? किस शासक ने अपने पीर की याद में सोनहरी मस्जिद का निर्माण करवाया था? तो देखिएगा रोशन उद्दौला, रोशन उद्दौला शासक ने, याद रखिएगा सभी, रोशन उद्दौला शासक ने। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। देखिएगा प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह किस शासक द्वारा निर्मित की गई थी? प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह किस शासक द्वारा निर्मित की गई थी? तो देखिएगा option number B Mohammad bin Tughlaq, याद रखिएगा सभी, मोहम्मद बिन तुगलक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू।
देखिएगा, प्रसिद्ध शायर अमीर खुसरो का मकबरा किसकी दरगाह में स्थित है? प्रसिद्ध शायर अमीर खुसरो का मकबरा किसकी दरगाह में स्थित है? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, शेख निजामुद्दीन। याद रखिएगा सभी, शेख निजामुद्दीन की दरगाह में स्थित है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चिराग दिल्ली में किसकी समाधि है? चिराग दिल्ली में किसकी समाधि है? तो देखिएगा हजरत नसरुद्दीन रोशन की। किसकी? हजरत नसीरुद्दीन रोशन की। याद रखिएगा सभी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हजरत नसीरुद्दीन रोशन। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिएगा, सिखों के आठवें गुरु हरिकिशन की याद में कौन सा गुरुद्वारा बनाया गया? सिखों के आठवें गुरु हरिशन हरि हरकिशन की याद में कौन सा गुरुद्वार बनाया गया? तो देखिएगा गुरुद्वारा बंगला साहिब, गुरुद्वारा बंगला साहिब। याद रखिएगा सभी, option number C right answer हो जाएगा, गुरुद्वारा बंगला साहिब। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा चर्च चांदनी चौक के फतेहपुरी में स्थित है? सेंट स्टीफेंस चर्च। याद रखिएगा सभी, सेंट स्टीफेंस चर्च। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। देखिएगा, शीशगंज गुरुद्वारा के संबंध में कौन सा कथन सही है? शीशगंज गुरुद्वारा के संबंध में कौन सा कथन सही है? देखिएगा ऑप्शन नंबर बी, यह चांदनी चौक में अव्यवस्थित है। याद रखिएगा सभी, शीशगंज गुरुद्वारा यानी जो शीशगंज गुरुद्वारा है चांदनी चौक में स्थित है। याद रखिएगा सभी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स का आंसर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, चांदनी चौक दिल्ली में स्थित गुरुद्वारा शीशगंज किस सिख गुरु की स्मृति में स्थापित किया गया? चांदनी चौक दिल्ली में स्थित गुरुद्वारा शीशगंज किस सिख गुरु की स्मृति में स्थापित किया गया? तो देखिए गुरु तेग बहादुर। याद रखिएगा सभी, गुरु तेग बहादुर। देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चुनाव कीजिए। यानी इन चार ऑप्शन में से हमें असत्य कथन बताना है। तो देखिएगा ऑप्शन नंबर ए, अक्षरधाम मंदिर में मुख्य मंदिर का निर्माण 141 फीट ऊंचे चबूतरे पर किया गया, सत्य है आपका यह कथन। ऑप्शन नंबर बी, यह मंदिर गुलाबी रंग व सफेद रंग से रंगा हुआ है, ये भी आपका सत्य है। इसके बाद देखिए मंदिर में पाँच हज़ार मूर्तियों मूर्तियां विराजमान हैं, ये आपका असत्य है क्योंकि मंदिर में पाँच हज़ार मूर्तियां विराजमान नहीं हैं। देखिएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका निर्माण प्रमुख स्वामी महाराज ने अपने गुरु ब्रह्मस्वरूप योगी जी महाराज की श्रद्धा में करवाया था, ये भी आपका सत्य है। यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी असत्य है कि पाँच हज़ार मूर्तियां विराजमान नहीं है। देखिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और यदि हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। Best of luck.